हालो फ्रेंट कैसे आप सभी फ्रेंट इंपो मार्क चैनल में आप सभी का स्वागत है आज की सुडिय में आपको बताने वाला हूं कि जो पेटल पर पर करमचारी होते हैं वो उनको एक्ष्ट्रा इंकम कैसे हो जाती है और कैसे उनको प्लस के पेसे बच जाते हैं क्योंकि ए मैं आपको ऐसे बताओं आपको समझ में नाएगी इसलिए मैं नीचे आपको कॉर्णर में विडियो दे दिया हो देख लीजिए उसमें देखने के बाद में पुरा विडियो देखने ओंग वमन आपको समझाओं इसको step by step representing आप समझेद सेमज्जेगा वीडियो को avoid skip प्र stations हम्侏 कुछ समझ में नहीं आया है तो प्रेस पूरा वीडियो देखिएगा फ्रेंस तो स्टार्ट करते हैं ए तो प्रेंस हमने क्या देखा हमने यह देखा कि जो सेल पाइस थी यानि कस्टमर ने हमसे सेल करवाया यानि सो रुपे का हमने कस्टमर को पेट्रोल डाला जिसमें उस कस्टमर को जो है रिसीव कितना हुआ कितने लिटर रिसीव हुआ तो 0.80 उसको रिसीव हुआ सो रुपे का खरीदने पर उसको 0.80 रिसीव हुआ जबकि हमारा रेट क्या चल रहा था 114.39 ठीक है फ्रेंट्स हमें करना कुछ भी नहीं है हमें जो करना है 114.39 से मल्टिप्लाई कर देना है 0.80 तो फ्रेंट्स मैं आपको करके बता देता हूँ 0.87 multiply by 114.29 मल्टिप्लाई करने के बाद हम देख पा रहे हैं फ्रेंट्स कि 99.43 आ रहा है याने कि हमने बेचा 100 रुपेका और आ कितना रहा है 99.43 रुपेका फ्रेंड ये कोई हमने फ्रोड नहीं किया है किसी भी करमेचारी ने आपके साथ कोई फ्रोड नहीं किया है मसीन पर मैंने आपको मसीन भी बताईए कि 100 रुपेका वेक्तिन डाला है 0.87 रिसी हुआ है रेट 114.29 था 100 रुपेका डाला था ठीक है अब पता क्या चला कि 0.87 से अगर मल्टिप्लाइ कर रहे हम रेट का तो रहे पास आ रहा है 99.43 ठीक है अब हमें क्या कर लेना है हमें पता चल रहा है कि 100 रुपेका डालने पर 99.43 का यी कस्टमर को मिल पा रहा है यानि 57 पेसी का देख पा रहे हैं आप यहां पर डिफ्रेंट आ रहा होगा 17 पेसे क्या वरा है फ्रेंट्स वो एक customer पर customer पर बच रहा है पर customer पर बच रहा है ठीके फ्रेंट्स इसको भी निकाल के मैं आपको बता देता हूं 100-99.43 तो आप देख पारए होंगे फ्रेंट्स 0.57 आपका आ गया है यह पर customer पर बच रहा है अब पर कस्टमर से मेरा मतलब यह है कि वो कस्टमर जिनों ने आप से जो है हंडेड रुपे देकर की पेट्रोल पर्चेस किया है पेट्रोल बाय किया है खरीदा है ठीक है फ्रेंस उन कस्टमर की मैं बात कर रहा हूँ है अब मान लेते हम फ्रेंस ग्रण बर में कि एक मोटा अकड़ा ले के चलते हैं ब्रेंस लिए बंप 7 वियन्व affected कि दीन बर मेंदें पास हम मोटा अकड़ा ले के चल रहे हैं लिए दीन बर में हमारे कि एक एक डीलंग रूपी की शेलेंग हो जाती होगी एक पैस देखा है कि ये मान लेता हूं कि मेरे पंप परKAचास में से पंदरा सो में से तीनसोग बंदे एसे आये थे, 300 candidate ऐसे आये थे, 300 customer ऐसे आये थे, जिनोंने शिर्फ कितने का डलवाया है, 100 रुपे दे करके पेट्रोल डलवाया है, पंदासो से आकड़ा पकड़ना हूँ, यह example कि दुरू समझा रहा हूँ हों है ना फ्रेंज पंदा सो में से मैं क्या मांद के चलाओ कि तीन सो कस्टमर ऐसे होंगे जिनने रुपे का डलवाया है 100 रुपे का डलवाया है ठीक है अब हमको इस से क्लेंगा फ्रेंदFC कि इससे हम को यह पता चला पे写ण Czech से मॹर्टी कर देना है तीन सो से तो जो आएगा वो हमारा क्या होगा प्रोफिट होगा तो वन सेवन वन आएगा इसको भी देख लेते हम एक बार निकाल के हो सकता है कि थोड़ा सब गलती भी हो सकती है तो जीरो सत्तावन मल्टिप्लाइ बाइ 300 तो फ्रेंज देख लीजिए हमको जो है पता चला कि 1500 में से सिफ हमने 300 लिया है ना फ्रेंज कस्टमर 1600 भी हो सकते हैं कस्टमर 2000 भी हो सकते हैं दिन बर में आने वाले लेकिन हम एक हमने जो है एक आकड़ा ले लिया सिफ समझाने के लिए कि 300 ही मान लेत करते हैं तो एक कस्टमर पे 0 57 तो 300 कस्टमर पे तो हमें 119 रुपए का फ्रोफिट हो अब यह प्रोफिट है उस कर्मचारी का जो की क्या कर रहा है सेलिंग कर रहा है पैट्रोल यह डिजल के टियशल पे इतना कुछ नहीं बचता है जितना पैट्रोल पे मिल जाता है तो ब को सो रुपे भी बताए गए कस्टोमर को बताया सो रुपे में 0.87 आया है रेट 114.39 था है ना तो यह प्रॉपर गाइडेंस कर्मचारी कर देते हैं है अब हमें पता के चला कि 181 रुपे क्या हुए वो उसका प्रॉफे जो कर्मचारी Europe क्या कर रहा है ठीक है फैंनि यह इसी प्रॉफे। को क्या कहा जाता हिं प्लस इसी प्रॉफिट को क्या जाता है उसके प्लस की जो पैसे बच जाते और यह उसी करमचारी के होते हैं तो फेर्श उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा रेट डिफरेंट होता है तो रेट का मैंने आपको समझा दिया है कैसे निकालते कैसे पता करें किस दिन आपका कितना पेमेंट बस सकता है और उम्मीद करता हूं आपको वीडियो जोटियो अच्छा लगा होगा प्लीज अच्छा लगकी तो प्लीज मेरी इच्छा होगी कि मैं आपको जो मेरे पास नोलेज हो आपको मैं प्रोवाइड कर दो